पब्लिक टीवी आपकी आवाद पहले खाना खानू उसके बाद पर्चा बनाऊगा इस पर जफर इसलाम ने कहा कि पर्चा के समय तक बनता है तो करमचारियों ने कहा कि कौने दो बज़े तक जफर इसलाम ने कहा कि खाना तो लंच टाइम में खाते हैं इस समय खाना खाने क्यों चले गए इस पर उन्होंने नाराजगी चताई दवाई लेने के लिए लाइन में खड़े लोगों से मिल रही दवाईयों की उपलब दोता भी जानी मरीजों के द्वारा कई दवा बाहर से लिखी होने की भी जान करी दी गई साथी साथ इमर्जन्सी में जाकर मरीजों का हाल चाल जाना सीमस से कहा कि एर कंडिशन में बैठने की जगह अस्पताल में घूम कर मरीजों और तीमारदारों की समस्याओं का हाल करें कि आप पेशन की समिधाओं का चित्वार्ट आप एर कंडिशन में बैठने को रूस को फूर महीं लग रहा हां था नियुक्ता कानून निगिन खुछ ओगए और उसो कड़्मी में खड़े शर्ण बैठ दे कि चगहा तंब ते वो सुविधाय आपको जेखने आपको जेख तो यह सब चीज़ने जो है लेक्रिटी जो है इसको आपको रहा है कि एक सर्प्राइज विजिट था लोगों को से नुबरू होंके पूछना चाहते थे कि उनका एक्सपीरेंस क्या है यास्पीटल में आके जो सुरिधाय मिल लाइ, जो सर्कार सुरिधाय देती है, जिसकी उप्यक्शा रहती है कि भाइयां मिल रहे हैं, डवाएय के नहीं, बहुत लंबी लगरी है, लोगों को वो सुरिधा होनी चाहिए, ह्लै तो मैंने इसके बारे में यहां के चीफ मेडिकल और जो लोगों ने अपनी कटनाईयों के बारे में काया है और उनसे यह भी कहा है कि आगे ऐसे ध्यान रखें कि आप नागरिक हो इस तरह की तक्रीफ ना हो और बहतर से बहतर जो इलाज हो सके जन तक हो यहां हो शुरुवाती निरिक्षण में क्या पाया आपने वहां पर ज बोड़ी बहुत जो जो पर्चा बनाने वाले लोगों को अपने ट्टा समय से समय तक रहना चाहिए वह पहले ही समय से बाहर कोंटन बंढ़ करके चले गए थे इसके बारे में भी मैंने आपनागरी की तरह बंढ़ाने की कोशिश कर रहा था लेकिन वहां पर जो होना चाहि पब्लिक टिवी आपकी अबाद